डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 26 SEPTEMBER 2022 से 2 OCTOBER 2022 तक के saptahik rashifal के बारे में। एक सामान्य विश्लेषण होता है, चंद्रमा की क्या गति रहती है आपके लग्न से, आपके प्रथम स्थान से, उस पर आधारित ये विश्लेषण होता है। यदि आपको अपना लग्न नहीं पता तो आप अपनी राशि से भी इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। कंपैरेटिवली लग्न से अच्छे रिजल्ट आते हैं। हर लग्न या राशि के साथ मैं उपाय भी अवश्य बताता हूँ, जिसके करने से हफ्ते की या सप्ताह की सकारात्मकता आपके लिए बढ़ जाएगी। तो शुरुआत करते हैं आने वाले हफ्ते यानी कि 26 SEPTEMBER से लेकर 2 OCTOBER तक के saptahik rashifal का मेष के साथ। बात करेंगे मेष के साथ। मेष के लिए चंद्रमा 26 तारीख को ऑलरेडी स्थापित होंगे छठे भाव में और 27 तारीख तक यहीं पे रहेंगे। 27 तारीख के शाम के 8 बजे तक कन्या में। लग्न से छठे में आना चंद्रमा को थोड़ा परेशान अवश्य करता है और ज़्यादा परेशान करेगा यहाँ पे उनका बहुत सारे ग्रहों के साथ होना, क्योंकि सूर्य के साथ है तो अमावस्या भी होगी और अमावस्या योग बन रहा है। शुक्र भी यहाँ पे हैं। शुक्र खैर आपके लिए धन भाव के स्वामी है तो धन के संबंध में कुछ अच्छा हो सकता है, लेकिन यहाँ पे बुध भी हैं। बुध भले ही उच्च के हों लेकिन वक्री हैं और चंद्रमा और बुध जब साथ में होते हैं तो थोड़ा व्यक्ति परेशान होता है, और क्योंकि छठे भाव में ये सब हो रहा है तो आप थोड़ा सा मानसिक तौर पर परेशान रहेंगे। बृहस्पति की भी दृष्टि है, बृहस्पति अच्छे ग्रह हैं लेकिन वक्री हैं, बारहवें घर में है, विपरीत राजयोग बना रहे हैं। क्योंकि इतने सारे ग्रहों का प्रभाव रहेगा चंद्रमा पर तो आप बहुत कंफ्यूज भी हो सकते हैं। छोटी-छोटी चीज़ें आपको चिंता में डाल सकती हैं और जैसा मैं कहता हूँ व्यर्थ की चिंताएं वो आपको घेर सकती हैं। एक अच्छी चीज़ है कि लग्न के स्वामी मंगल से पंचम में है तो यहाँ से थोड़ी सकारात्मकता आ सकती है। क्योंकि चंद्रमा खुद आपके लिए चौथे भाव के स्वामी हैं तो कहीं ना कहीं इमोशनली थोड़ा अनबैलेंस्ड, इम्बैलेंस्ड आप फील करेंगे। जहाँ तक नवामसा की बात है, कहीं ना कहीं अपने में यदि आप खोए रहेंगे तो अच्छा रहेगा। ये जो हफ्ते की शुरुआत है, क्योंकि यहाँ पे लोग आपके भावों को समझ नहीं पाएंगे। आप कुछ भी बोलेंगे उसका उल्टा उल्टा मतलब निकाला जाएगा। तो अपने आप में खोए रहें, अपने आप से बात करें, अपने आप को सीमित रखें, बहुत अच्छा रहेगा।
जहाँ तक दशांशा की बात है, यदि आप कंप्यूटर्स से संबंधित कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ, अपने पार्टनर की अच्छी क्वालिटीज़ पर थोड़ा नज़र डालेंगे तो आपको बहुत कुछ दिखेगा। हमारा माइंडसेट होता है बहुत इंपॉर्टेंट। यदि हम किसी व्यक्ति को नेगेटिवली देखेंगे तो हमें उसके केवल नेगेटिव पॉइंट्स ही दिखेंगे और इसका उल्टा भी सही होता है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, आगे बढ़ने का समय है। फैमिली प्लानिंग के लिए भी ये समय अच्छा रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको पेट से संबंधित रोग और लोअर बॉडी में थोड़ा दर्द रह सकता है। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, भाग्य का साथ मिलेगा। सर्वाष्टक में चौथा स्थान अत्यंत बली है। ये साफ बता रहा है कि भावनात्मक तौर पर इमोशंस का बहाव ज़्यादा ही रहेगा। 27 तारीख शाम के करीबन 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके सप्तम भाव में और यहाँ पे राहु और केतु के बीच में आ जाएंगे, यानी कि केतु के साथ बैठेंगे, राहु केतु एक्सेस में आ जाएंगे। इसके साथ ही वो शनि महाराज से दृष्ट भी होंगे। शनि महाराज से जब भी दृष्ट होते हैं चंद्रमा तो विषयोग बनता है। अब केतु का भी प्रभाव है, शनि महाराज का भी प्रभाव है, राहु केतु एक्सेस में है, तो ये समय भी थोड़ा आपके लिए नकारात्मक हो सकता है। अपनी सोशल इमेज को लेकर, अपनी सोशल लाइफ को लेकर थोड़ा परेशान रहेंगे। हो सकता है रिसेंटली आपको धोखा कहीं से मिला हो और वो चीज़ आपको बहुत परेशान करेगी, क्योंकि जिसने भी वो धोखा दिया होगा उस पर आप बहुत ट्रस्ट करते थे। एक चीज़ है कि अपनी पब्लिक इमेज को लेकर इस समय थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, स्पेशली यदि आप पब्लिक फील्ड में काम करते हैं तो। नवामसा कुंडली यह बता रही है भ्रमित बहुत रहेंगे। दशांशा यदि बिजनेस करते हैं तो फिर भी कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ये समय होगा कनेक्ट करने का एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ बातचीत करने का। शायद आपके पार्टनर भी थोड़े सेंसिटिव रहेंगे, अगर पॉजिटिव लेवल पर बातचीत हो पाए तो अच्छा रहेगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, कहीं ना कहीं इमेच्योरिटी झलकेगी इस समय और जिसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। सेहत, एंग्जाइटी बहुत रहेगी, स्लीप डिसऑर्डर्स रह सकते हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, समय तो अच्छा है लेकिन फोकस कम रहेगा। सर्वाष्टक में फिर से चौथा स्थान अत्यंत बली है। ये जो समय है आपकी इमोशनल सेहत के लिए बहुत अच्छा नहीं दिख रहा, थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके आठवें स्थान में, वृश्चिक में आ जाएंगे, नीच के हो जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। अब नीच के जब हो गए हैं चंद्रमा और अष्टम में, तो ये मिला जुला प्रभाव देगा। अच्छी चीज़ ये है कि मंगल की दृष्टि रहेगी जो लग्न के स्वामी है, तो वहाँ से प्रोटेक्शन प्राप्त हो रही है।
और बृहस्पति जो ऑलरेडी विपरीत राजयोग बना रहे हैं, यहाँ से भी थोड़ी प्रोटेक्शन अवश्य प्राप्त होगी। जो हफ्ते का शुरुआती भाग था वहाँ पे बृहस्पति इतना नहीं बचा पाएंगे क्योंकि बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव था, लेकिन क्योंकि यहाँ पे उनकी दृष्टि बारहवें घर से है और विपरीत राजयोग बनाते हुए है, तो जो शुरुआती समय है हफ्ते का उससे कंपैरेटिवली जो अंतिम भाग होगा हफ्ते का वो बहुत अच्छा जाएगा। कुछ चेंजेस आएंगे, कुछ पॉजिटिव चेंजेस आएंगे, कार्य क्षेत्र में भी कुछ अच्छे चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं। जहाँ तक नवामसा की बात है, थोड़ा अध्यात्म की तरफ जाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि यदि आप मैनेजमेंट संबंधित कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ, कहीं ना कहीं पैशन इंक्लूड करना पड़ेगा दोनों के बीच में। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, कुछ नई शुरुआत करने के लिए समय अच्छा है। सेहत के हिसाब से पेट से संबंधित रोग और कहीं ना कहीं हल्की चोट भी लग सकती है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा मूड स्विंग्स ज़्यादा रहेंगे, इससे बच के रहिए। सर्वाष्टक में फिर से चौथा स्थान अत्यंत बली है, लेकिन क्योंकि चंद्रमा की स्थिति थोड़ी बेटर हुई है तो जो परेशानियां मानसिक तौर पर आ रही थी उससे थोड़ा बहुत आप निकल पाएंगे। उपाय, आपको बजरंग बली का ध्यान करते हुए ओम पवन पुत्राय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करके हनुमान चालीसा का 3 बार पाठ करना है। चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ। आपके लिए चंद्रमा 26 तारीख को रहेंगे आपके पंचम स्थान में यानी कि कन्या में, और 27 तारीख रात के 8 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। चंद्रमा का पंचम में आना वैसे अच्छा ही होता है, ये एक त्रिकोण स्थान है, लक्ष्मी स्थान है। अब यहाँ पे बहुत सारे ग्रहों के साथ है चंद्रमा, एक तो सूर्य के साथ है तो अमावस्या है, बृहस्पति की दृष्टि है लाभ स्थान से, ये अच्छा है। लग्न के स्वामी शुक्र के साथ हैं, ये भी अच्छा है। बुध के साथ हैं पर वो बुध पंचम भाव के ही स्वामी है तो ये भी अच्छा है। बस एक प्रॉब्लम जो है कि ये जो अमावस्या योग बन रहा है पंचम भाव में, ये आपको थोड़ा ओवर थिंकिंग करवाएगा, मानसिक तौर पर थोड़ा इम्पल्सिव बनाएगा। अचानक से कुछ ऐसा कह बैठेंगे, कर बैठेंगे जो आपको शोभा नहीं देता या आप पर कुछ नकारात्मक प्रभाव छोड़कर जा सकता है। क्योंकि लग्न के स्वामी के साथ बैठे हैं तो वो हमेशा प्रोटेक्शन देते हैं, तो इसीलिए जितना नकारात्मक ये चीज़ हो सकती थी उसमें बहुत हद तक कमी आएगी। जहाँ तक नवामसा की बात है, मूड स्विंग्स बहुत होने वाले हैं। दशांशा कुंडली यह बता रही है कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, अगर आपको दिख रहा है कि कोई प्रॉब्लम है तो उस पर काम कीजिए, उसको इग्नोर और अवॉइड मत कीजिएगा। मैरिड लाइफ, ना कहना सीख लीजिएगा, चीज़ें सिंपल हो जाएंगी आपके लिए। जहाँ तक सेहत की बात है, चेस्ट से संबंधित रोग और कोई ना कोई इन्फेक्शन तंग कर सकता है।
स्टूडेंट्स, आपको फोकस करने में बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। समय ठीक है लेकिन फोकस नहीं बैठ पाएगा। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका तीसरा स्थान अत्यंत बली है। अचानक से यात्रा आपको करनी पड़ सकती है जो आपके लिए सुखद ही रहेगी, लेकिन क्योंकि शेड्यूल के खिलाफ होगी तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। 27 तारीख को करीबन शाम के 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके छठे स्थान में और 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा गोचर करेंगे, फिर अगली राशि में चले जाएंगे। चंद्रमा का छठे भाव में आना बहुत अच्छा नहीं होता। यहाँ पर जब भी चंद्रमा आते हैं तो मानसिक पीड़ा देते हैं। अब यहाँ पे राहु केतु एक्सिस में भी हैं, केतु के साथ बैठे हुए हैं स्पेशली, और शनि महाराज की 10वीं दृष्टि भी है, यानी कि ये विषयोग बन रहा है। राहु केतु से पीड़ित है चंद्रमा। कहीं ना कहीं जो मानसिक इम्पल्सिवनेस हफ्ते की शुरुआत में थी वो अब मानसिक पीड़ा में बदल जाएगी। वैसे भले ही सब कुछ हो लेकिन मानसिक तौर पर बहुत परेशान रहने वाले हैं। स्पेशली जिनकी जन्म कुंडली में चंद्रमा पीड़ित है उनके लिए समय थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, क्योंकि जब भी चंद्रमा या तो अमावस के होते हैं या राहु केतु के बीच में आते हैं तो जिनका चंद्रमा वीक होता है उनको प्रॉब्लम होती है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि इस समय पैसा किसी को उधार मत देना, वापस नहीं आएगा। दशांशा, यदि आप फाइनेंस संबंधित कुछ कार्य करते हैं लाभ की अपॉर्चुनिटीज़ बन सकती हैं। लव लाइफ, यहाँ पे सब कुछ ठीक दिख रहा है, जो अपूर्ण रह रहा था वो पूर्ण हो सकता है, बातें सही डायरेक्शन में जाएंगी और वैवाहिक जीवन भी इस समय अच्छा दिख रहा है, एक बैलेंस रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको स्लीप डिसऑर्डर्स और आंखों की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए कंपैरेटिवली समय अच्छा होगा। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, फिर से आपका तीसरा स्थान अत्यंत बली है। अपने दोस्तों के साथ थोड़ा टाइम यदि बिताने का मौका मिलता है तो उस मौके को हाथ से जाने मत दीजिएगा। 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके सप्तम भाव में, वृश्चिक में नीच के हो जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। यहाँ पर एक अच्छी चीज़ है कि मंगल की दृष्टि है और बृहस्पति की दृष्टि है। मंगल क्योंकि खुद सप्तम भाव के स्वामी हैं तो अपने भाव को सपोर्ट करेंगे, तो चंद्रमा भले ही नीच के हों, एक यहाँ से सकारात्मकता मिल रही है कि मंगल की दृष्टि है और बृहस्पति जी की भी दृष्टि है, वो लाभ स्थान में अपनी ही राशि में बैठे हैं, तो इतना नकारात्मक नहीं रहेगा। फिर भी क्योंकि चंद्रमा तीसरे भाव के स्वामी है, जो कि इच्छाओं का ही भाव है, काम त्रिकोण का पहला स्थान है, तो यहाँ पे कुछ ऐसी इच्छाएं अचानक से मन में आ सकती है जो आपको प्रॉब्लम में डाल सकती है। अपनी सोशल इमेज के बारे में बहुत कॉन्शियस रहें। कुछ भी करने से पहले सोच लीजिएगा कहीं इसका आपकी गुडविल पर, आपके नाम पर कुछ नकारात्मक प्रभाव तो नहीं पड़ सकता। जहाँ तक नवामसा की बात है, अचानक से यात्रा के योग फिर से दिखा रहा है। दशांशा कुंडली, यदि आप कोई स्किल बेस्ड काम करते हैं तो आपके लिए अच्छा है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अपने शब्दों पर बहुत कंट्रोल कीजिएगा। वैवाहिक जीवन, कहीं ना कहीं मन भटक सकता है, अपने ऊपर कंट्रोल करना है। सेहत, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स, स्किन डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। स्टूडेंट्स, अच्छा समय है, अगर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपका पड़ता है इस समय बहुत अच्छा करेंगे। सर्वाष्टक में फिर से आपका तीसरा स्थान बली है। हो सकता है इस हफ्ते आपको काफ़ी यात्राएं, शॉर्ट टर्म यात्राएं करनी पड़े। उपाय क्या है? आपको महादेव का पंचामृत से अभिषेक कर कर शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ। आपके लिए चंद्रमा 26 तारीख को आपके चौथे स्थान में रहेंगे Kanya Rashi में, और 27 तारीख शाम के करीबन 8 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। चंद्रमा का चौथे भाव में आना ठीक ठाक होता है, क्योंकि यहाँ पे कारको भावनाशाय दोष लगता है तो एक तरह से चंद्रमा पीड़ित रहते ही हैं। अब यहाँ पर बुध के साथ होंगे जो वक्री हैं, लेकिन वो लग्न के स्वामी है तो ये अच्छा है। अमावस्या योग बन रहा है, ये थोड़ा नकारात्मक है क्योंकि चौथे भाव का अमावस्या योग आपकी मानसिक सेहत पर थोड़ा प्रभाव नकारात्मक तरह से डाल सकता है। इवन आपके घर में थोड़ा कलह, थोड़ा कलेश हो सकता है और आपकी माता जी की सेहत के लिए भी समय अच्छा नहीं है, क्योंकि चंद्रमा शुक्र के साथ भी रहेंगे जो बारहवें स्थान के स्वामी हैं। खर्चे भी बढ़ सकते हैं हफ्ते की शुरुआत में, और इसके साथ ही आपकी किसी से कहा सुनी भी हो सकती है। अच्छी चीज़ सबसे यह है कि यहाँ पे गजकेसरी योग भी बन रहा है। भले ही बृहस्पति वक्री हैं लेकिन है तो वो बृहस्पति ही, तो गजकेसरी योग के कारण थोड़ी सकारात्मकता आएगी। लग्न के स्वामी बुध के साथ बैठे हैं, वो भी वक्री है लेकिन है तो लग्न के स्वामी, तो वहाँ से भी सकारात्मकता आएगी। तो जितना नकारात्मक दिख रहा था ऐसे ही देखने से उतना नकारात्मक नहीं होगा, लेकिन फिर भी हाँ मानसिक तौर से थोड़े परेशान रहेंगे, इमोशनल रहेंगे, चीज़ों के नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू को आप ज़्यादा देखेंगे। जहाँ तक नवामसा की बात है, कहीं ना कहीं अकेले रहने का मन करेगा, लेकिन इतना व्यस्त रहेंगे कि वो अकेलापन या वो आइसोलेशन जो आपको चाहिए वो नहीं मिल पाएगा। दशांशा कुंडली, अगर IT से संबंधित काम करते हैं लाभ होगा, लेकिन कम्युनिकेशन पे ध्यान दीजिएगा। लव लाइफ के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा ओरिजिनल रहिए, कहीं ना कहीं अपने आप को कुछ और व्यक्त करना, कुछ और तरह से दिखाना चाहते हैं कि मैं ये हूँ वो हूँ। जितना आप सिंपल रहेंगे और जैसे हैं वैसे रहेंगे उतना रिलेशनशिप अच्छा चलेगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, फैमिली प्लानिंग के लिए हफ्ते का शुरुआती भाग अच्छा रहेगा। सेहत, हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, समय तो ठीक है लेकिन कहीं ना कहीं घर से जुड़ी कोई प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका धन स्थान अत्यंत बली है तो ये अच्छा है, कहीं ना कहीं धन के संबंध में कुछ अच्छा हो सकता है। 27 सितंबर रात के करीबन 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके पंचम भाव में और 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का पंचम भाव में आना अच्छा ही होता है। आपके लिए धन स्थान के स्वामी है, लक्ष्मी स्थान में आ रहे हैं तो ये भी अच्छा है, कहीं ना कहीं एक धन योग तो बन रहा है। यहाँ पे राहु केतु एक्सेस में होंगे, ये थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है। और शनि महाराज की दृष्टि भी रहेगी, ये विषयोग बना रहा है। अब शनि महाराज क्योंकि आठवें में है तो वहाँ की अनिश्चितता भी आएगी, केतु के साथ है चंद्रमा तो वो भी प्रॉब्लमेटिक है, और क्योंकि पंचम भाव में है कहीं ना कहीं आपके जो थॉट प्रोसेस है, थिंकिंग प्रोसेस है, उस पर प्रभाव पड़ता है। तो हफ्ते का जो ये बीच का भाग है यहाँ पे बहुत अनक्लियर रहेंगे आप, कोई भी बड़ा निर्णय लेने से अपने आप को दूर रखें। नवामसा कुंडली यह बता रही है, कंफर्म कर रही है कि बहुत कंफ्यूज रहेंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब क्या करना है, कब क्या कहना है, और अधिकतम ये ऐसा ही रहेगा। होता है सबके साथ कभी-कभी, इसको ज़्यादा सीरियसली मत लीजिएगा, बस कोई बड़ा निर्णय नहीं लेना। दशांशा कुंडली फाइनेंस संबंधित, कंप्यूटर संबंधित कार्य करते हैं, अच्छा समय है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अगर कुछ प्रॉब्लम हो गई थी इसका मतलब ये नहीं कि सब कुछ खत्म हो गया। अप्स एंड डाउन्स तो जीवन का एक पार्ट है, उसके बिना तो किसी का जीवन आगे नहीं बढ़ता। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़ा रिलैक्स्ड एटमॉस्फेयर रखिएगा। सेहत के हिसाब से आपको लोअर बॉडी में दर्द रहेगा, सर के या सर से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा समय है, कोई एग्ज़ाम है आपका अच्छा करेंगे। सर्वाष्टक फिर से धन स्थान अत्यंत बली है, आपके घर में भी किसी को अचानक से धन का लाभ हो सकता है। 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा आ जाएंगे छठे भाव में, vrishchik Rashi में, और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। यहाँ पे नीच के हो गए। अब छठे भाव में जब नीच के होते हैं चंद्रमा तो बहुत बुरा प्रभाव नहीं देते, व्यक्ति को थोड़ा प्रैक्टिकल बनाते हैं और कहीं ना कहीं से अचानक से उसमें साहस आ जाता है। तो जो परेशानी हफ्ते की शुरुआत में थोड़ी बहुत आ रही थी उसमें से निकलेंगे। यहाँ पर मंगल की दृष्टि है और मंगल क्योंकि आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी है और खुद छठे भाव के स्वामी हैं, विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो जैसा मैंने कहा साहस, वो साहस आपको आ सकता है, साहस आपको प्राप्त हो सकता है। बृहस्पति की भी दृष्टि रहेगी और बृहस्पति क्योंकि आपके लिए 10वें स्थान के स्वामी हैं, यदि कार्य क्षेत्र में कुछ लोग तंग कर रहे थे उन पर हावी होने का समय है। नवामसा कुंडली पैसों को लेकर थोड़े चिंतित रहेंगे। दशांशा रियल एस्टेट मार्केटिंग काम करते हैं, अच्छा होगा, लाभकारी समय है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, मन में कुछ बात है साहस दिखाकर कह दीजिए। अगर वेट करेंगे तो ना कभी कह पाएंगे और बाद में कहा तो उसका अर्थ ही अलग निकल जाएगा। वैवाहिक जीवन कहीं ना कहीं अनिश्चितता बहुत रहेगी, जीवन में बदलाव लाने की ज़रूरत है जिसको आप ला नहीं पा रहे। सेहत, गले के रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स अच्छा समय है, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है बहुत अच्छा करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका धन स्थान फिर से अत्यंत बली है। ऐसा लग रहा है कि इस हफ्ते धन के संबंध में तो आपके साथ कुछ अच्छा अवश्य होगा। उपाय क्या है? आपको विष्णु जी को खीर का और फलों का भोग लगाना है और उसके साथ ही आपको विष्णु चालीसा का तीन बार पाठ करना है। हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। आपके लिए चंद्रमा 26 तारीख को रहेंगे आपके तीसरे स्थान में यानी कि Kanya Rashi में, और 27 सितंबर शाम के 8 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। चंद्रमा का तीसरे भाव में आना अच्छा ही होता है क्योंकि लग्न के स्वामी हैं, तीसरे में आ रहे हैं तो थोड़ा एक्टिव रहेंगे, बिजी रहेंगे, यात्रा के योग बन सकते हैं अचानक से। यहाँ पे बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव रहेगा क्योंकि सूर्य के साथ है तो अमावस्या है, बुध के साथ हैं जो कि आपके लिए बारहवें स्थान के स्वामी हैं और इसके साथ ही वो आपके तीसरे भाव के ही स्वामी हैं, तो थोड़ा खर्चा बढ़ सकता है। शुक्र के साथ है, शुक्र आपके लाभ स्थान के स्वामी हैं, अचानक से लाभ हो सकता है, लेकिन इसके साथ ही शुक्र आपके चौथे भाव के स्वामी हैं, तो हो सकता है गाड़ी पर थोड़ा खर्चा अचानक से बढ़ जाए। तो जो हफ्ते की शुरुआती भाग है वो आपके लिए मिला जुला सा दिख रहा है। अच्छी चीज़ है कि भाग्य स्थान में बैठे बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, क्योंकि बृहस्पति आपके लिए अच्छे ग्रह हैं, शुभ ग्रह हैं, नवम भाव के स्वामी हैं, तो कुछ नकारात्मकता यदि आने भी वाली थी उसको बहुत हद तक संभाल लेंगे। जो नकारात्मकता आती वो अमावस्या योग के कारण आती। एक चीज़ है, क्योंकि तीसरे भाव में इतने सारे ग्रह हैं तो एक तो किसी से उलझिएगा मत, कोई आपसे कोशिश भी करे उलझने की तो आप दूर हट जाइएगा क्योंकि वो आपके लिए अच्छा नहीं होगा, और कम्युनिकेशन गैप आपके थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं इस समय में। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि कहीं ना कहीं से अचानक से कुछ बहुत अच्छी न्यूज़ आ सकती है। जहाँ तक दशांशा की बात है, यदि गवर्नमेंट जॉब करते हैं समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ प्रेजेंट में रहने की कोशिश कीजिएगा, फ्यूचर में नहीं, ना ही पास्ट में। वैवाहिक जीवन कहीं ना कहीं एक डिसकंटेंटमेंट की फीलिंग रहेगी, सब कुछ है ठीक लेकिन फिर भी कुछ नहीं है। कभी-कभी सबके जीवन में ऐसा होता है। जहाँ तक सेहत की बात है, आँखों के रोग तंग कर सकते हैं, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं, खाने पीने का ध्यान दीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए ये समय अच्छा रहेगा। जो हायर स्टडीज़ करते हैं, रिसर्च बेस्ड कुछ करते हैं, बहुत अच्छा समय है। सर्वाष्टक प्रथम स्थान ही यानी कि लग्न ही बली है, बहुत अच्छा है। 27 सितंबर शाम के 8 बजे के आसपास चंद्रमा आ जाएंगे आपके चौथे स्थान में। अब चौथे स्थान में आ जाएंगे और 30 सितंबर सुबह 1 बजे तक यहीं पे रहेंगे।
चौथे स्थान के चंद्रमा हमेशा कारको भावनाशाय दोष लगाते हैं, लेकिन क्योंकि आपके लिए लग्न के स्वामी है तो राजयोग भी बनता है। लेकिन यहाँ पे राहु केतु एक्सिस के बीच में है, केतु के साथ है, और शनि महाराज की भी दृष्टि है, और शनि महाराज की दृष्टि शनि महाराज से कुछ भी कांटेक्ट चंद्रमा का विषयोग बनाती है। अब ये इमोशंस के स्थान पे है, यानी कि आपकी मानसिक सेहत, आपकी माता जी की सेहत थोड़ी बिगड़ सकती है, घर में थोड़ा गुमसुम सा माहौल रह सकता है, एक दूसरे से बातचीत करने का मन नहीं करेगा। और क्योंकि चौथा स्थान है, यदि ड्राइव करते हैं तो थोड़ा ध्यान से कीजिएगा, छोटी मोटी दुर्घटना हो सकती है, थोड़ा बच के रहिएगा। ये जो समय है बहुत अच्छा नहीं है। अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखिएगा, क्योंकि इस समय भावनाएँ थोड़ी तेज़ बहाव से आपको अफेक्ट करेंगी और उसमें कुछ ऐसी चीज़ें कह सकते हैं जो अशोभनीय हो, अनप्रैक्टिकल हो, जो कहीं ना कहीं आप पर ही बुरा प्रभाव डालेगी। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि शायद जिस स्टेज पे हैं आप अपनी लाइफ में, वहाँ से खुश नहीं हैं। आप करना चाहते हैं बहुत कुछ, लेकिन या तो परिस्थितियाँ नहीं होती या भाग्य का साथ नहीं मिलता। कहीं ना कहीं बहुत डिसकंटेंट रहेंगे हफ्ते के बीच में। जहाँ तक दशांशा की बात है, रियल एस्टेट, मार्केटिंग से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ, ये एक समय है जहाँ शायद आपको अपने पार्टनर का भावनात्मक तौर पर साथ मिल सकता है, वो आपके भावनाओं को समझेंगे। वैवाहिक जीवन, साथ में बैठ के प्लानिंग कीजिएगा कि आने वाला महीना, आने वाले दो महीने कैसे साथ में बिताने हैं, कैसे आगे बढ़ना है। एक टीम की तरह आपको एक दूसरे से बातचीत करनी है। जहाँ तक सेहत की बात है, आंखों के रोग बने रहेंगे, चेस्ट संबंधित रोग, कफ रोग तंग कर सकते हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत अच्छा समय है। कोई गवर्नमेंट एग्जाम आपका पड़ता है तो बहुत अच्छा करेंगे। सर्वाष्टक प्रथम स्थान फिर से अत्यंत बली है। ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। जो थोड़ी नकारात्मकता दिख रही थी उसमें कमी आएगी, क्योंकि लग्न बहुत बली है और लग्न जब बली होता है तो व्यक्ति महाबली होता है। 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके पंचम भाव में और यहाँ पे आके नीच के हो जाएंगे। अब ये मिला जुला प्रभाव देगा। नीच के पंचम में हो रहे हैं, यानी कि आइडियाज़ तो बहुत आएंगे, लेकिन मन इतना भागेगा, इतना दौड़ेगा कि अपने मन पर कंट्रोल करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। अच्छी चीज़ है कि मंगल का प्रभाव है। मंगल आपके लिए योग कारक है, मैं कई बार बता चुका हूँ। और यहाँ पे मंगल के अपने ही राशि में बैठे हैं तो वहाँ से भी प्रोटेक्शन मिलेगी और मंगल लाभ स्थान में है। अब ये बता रहा है कि लाभ की अपॉर्चुनिटीज़ तो आ सकती है, लेकिन ये वो समय है जहाँ पे थोड़ा लालच भी मन में आ सकता है और उस लालच के आवेश में कुछ गलत कर सकते हैं।
अपने पर्सनल संबंधों पर इस समय ध्यान दीजिएगा, कुछ भी ऐसा मत बोलिएगा जो किसी को हर्ट हो जाए, क्योंकि ये वो समय है जब आपकी छोटी सी बात भी लोगों को चुभेगी। जो यूजुअली लोग हंस के टाल देते थे वो इस समय नहीं टालेंगे। बृहस्पति की दृष्टि रहेगी चंद्रमा पर, और बृहस्पति आपके भाग्य स्थान के स्वामी है, तो कहीं ना कहीं भाग्य का साथ प्राप्त होगा। नवामसा, मूड स्विंग्स आपके इस समय बहुत होंगे और मूड स्विंग्स आपको तंग करेंगे। जहां तक दशांशा की बात है, कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, ये एक समय है जहां पर आपको अपने रिलेशनशिप को सही करने के लिए कार्य करना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है, कहीं ना कहीं पैशनेट एक समय आप व्यतीत करेंगे। जहां तक सेहत की बात है, चेस्ट संबंधित रोग और लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स, अच्छा समय है, बस ओवर कॉन्फिडेंस से बचिएगा, वो आपको नीचे ले, लेके जाएगा। सर्वाष्टक में आपका फिर से लग्न बहुत बली है। ऐसा लग रहा है कि इस महीने कोई मुश्किल भी यदि आपके सामने आएगी, आपके अंदर इतनी कार्य कुशलता रहेगी, इतना इतनी क्षमता रहेगी, आप हर चीज़ को, हर चैलेंज को बहुत अच्छी तरह से निभा लेंगे। उपाय क्या करना है, आपको महादेव के सामने बैठकर शिव पंचाक्षर स्तोत्र का एक बार पाठ करना है। नहीं कर सकते क्योंकि संस्कृत में है तो सुनिएगा, और उसके बाद महादेव का दूध से अभिषेक करना है। ये कर लीजिएगा, हफ्ता अच्छा जाएगा। हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। आपके लिए चंद्रमा 26 तारीख को रहेंगे आपके द्वितीय स्थान में यानी कि धन स्थान में, और 27 सितंबर शाम के करीबन 8 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। चंद्रमा का दूसरे स्थान में आना अच्छा ही होता है। यहाँ पे बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव रहेगा। किस किस का देख लेते हैं। एक तो सूर्य के साथ होंगे तो अमावस्या योग बन रहा है। बुध के साथ होंगे जो धन स्थान के ही स्वामी है, ये अच्छा है, धन आ सकता है। शुक्र के साथ होंगे, शुक्र आपके लिए कार्यस्थान के स्वामी है और तीसरे भाव के स्वामी है। या तो कार्य में कुछ अच्छा हो सकता है, या आपको तो आपको अपने कार्य संबंधित कोई यात्रा करनी पड़ सकती है, लेकिन इस समय आपके कलीग्स आपको तंग करेंगे। अब अमावस्या योग का धन स्थान में बनना कोई बहुत अच्छा भी नहीं होता और बहुत बुरा भी नहीं होता। अचानक से धन लाभ हो सकता है, लेकिन खर्चा भी बढ़ेगा, और ऐसा इसलिए भी क्योंकि चंद्रमा बारहवें स्थान के भी स्वामी हैं। एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है कि बृहस्पति की दृष्टि है जो विपरीत राजयोग बना के बैठे हैं, तो जब भी बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है तो कहीं ना कहीं चीज़ें ठीक हो ही जाती हैं। अब क्योंकि अष्टम के हैं तो उतना अच्छा प्रभाव नहीं रहेगा, फिर भी आपके लग्न के लिए एक शुभ ग्रह है बृहस्पति, तो जो भी नकारात्मकता आने वाली है इस अमावस्या योग के कारण धन स्थान में जो बन रहा है उसमें बहुत हद तक कमी अवश्य आएगी। बस एक चीज़ कहूँगा कि हफ्ते के शुरुआत में धन के संबंध में कोई बहुत बड़ा निर्णय अचानक से ना लें, बल्कि ले ही ना।
नवामसा कुंडली, थोड़ा रूड रहेंगे आप। आपको शायद इसके बारे में पता भी ना चले, लेकिन आपके पूरे व्यक्तित्व में एक रूडनेस, एक कड़वाहट आ जाएगी जो आपको किसी प्रॉब्लम में भी डाल सकती है और आपके संबंधों में भी विकार ला सकती है। जहाँ तक दशांशा की बात है, गवर्नमेंट जॉब करते हैं, गवर्नमेंट से संबंधित कुछ भी जुड़ा करते हैं, अच्छा समय है। लव लाइफ, अंडरस्टैंडिंग बहुत बढ़ जाएगी। वैवाहिक जीवन, कहीं ना कहीं फिजिकल इंटीमेसी में प्रॉब्लम यदि आ रही है तो उस चीज़ को सीरियसली लीजिए, क्योंकि ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। सेहत के हिसाब से इन्फेक्शन का डर बना रहेगा, पेट से संबंधित रोग बने रहेंगे। जिनको हृदय संबंधित कोई भी रोग है, कोई भी इशू है, बहुत ध्यान दें। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ओवर कॉन्फिडेंस बहुत रहेगा और इसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। सर्वाष्टक बारहवां स्थान अत्यंत बली है, खर्चों पर कंट्रोल करेंगे तो अच्छा रहेगा। 27 सितंबर शाम के करीबन 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके तीसरे भाव में और 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे तक यहीं पर रहेंगे। क्योंकि चंद्रमा तीसरे भाव में है तो बहुत बुरा प्रभाव तो नहीं होता, लेकिन यहाँ पे राहु केतु के बीच में आ गए, केतु के साथ बैठे हैं, राहु केतु एक्सेस में है, तो यहाँ से थोड़ी नकारात्मकता आ रही है। यात्रा शायद आपको फिर से करनी पड़े क्योंकि तीसरा स्थान है और खुद बारहवें भाव के स्वामी हैं। और यहाँ पे विष योग भी बन रहा है क्योंकि शनिदेव की दसवीं दृष्टि है छठे स्थान से। अब शनिदेव क्योंकि विपरीत राजयोग बनाकर बैठे हैं, 3 और 6 इन भावों का कहीं ना कहीं कनेक्शन हो गया तो भौतिक जीवन में तो आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये समय है जब पर्सनल लाइफ में कोई इश्यूज आ सकते हैं। लग्न के स्वामी सूर्य से दूसरे में है तो घर में पैसों को लेकर थोड़ा झगड़ा, कोई थोड़ी बहस हो सकती है। कोशिश कीजिएगा फाइनेंशियल मैटर्स पर ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स ना हो। नवामसा कुंडली है बता रही है एग्रेशन अचानक से आ जाएगा और वो अच्छा नहीं रहेगा आपके लिए, कभी भी अच्छा नहीं होता, लेकिन यहाँ पे आपको ही कुछ हानि देकर जाएगा। दशांशा कुंडली गवर्नमेंट सेक्टर में है, फिर से अच्छा समय है। हॉस्पिटैलिटी से जुड़ा कुछ करते हैं, अच्छा समय है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं, डिले ना करें चीज़ों को। अगर आप श्योर हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर जाएं। वैवाहिक जीवन, ऐसा लग रहा है कि आप अपने लाइफ पार्टनर को रिपल्स कर रहे हैं, मतलब कि वो आपके पास आना चाहते हैं हर तौर से, हर तरीके से, भावनात्मक, फिजिकल, लेकिन कहीं ना कहीं आप उनसे दूर होते जा रहे हैं अपने ही किसी चीज़ के कारण, किसी भाव के कारण। थोड़ा सा उनको समझने की कोशिश कीजिए। जहाँ तक सेहत की बात है, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स, अच्छा समय है। जो स्टूडेंट्स जॉब ढूंढ रहे थे, पार्ट टाइम जॉब या कोई भी जॉब, उनके लिए कुछ अच्छा हो सकता है। सर्वाष्टक, आपके लिए बारहवां स्थान फिर से अत्यंत बली है। जो लोग देश से बाहर जाने का प्रयत्न कर रहे थे उनके लिए समय अच्छा हो सकता है। 30 सितंबर सुबह के करीबन एक बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके चौथे स्थान में, वृश्चिक में, और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का चौथे भाव में आना हमेशा कारको भावनाशाय दोष लगाता है। अब यहाँ पे नीच के भी हो गए। चौथे भाव में जब नीच के चंद्रमा हो जाते हैं तो इमोशंस पर काबू पाना मुश्किल हो जाता है। घर में थोड़ी कलह, घर में थोड़ी लड़ाइयाँ झगड़े हो सकते हैं। ओवरऑल आप अपने ही इमोशंस को नहीं समझेंगे और जो भी प्रॉब्लम आएगी वो उसी कारण आएगी। कभी-कभी होता है हम सबको समझने का प्रयास करते हैं और अपने आप को समझ ही नहीं पाते। ऐसा ही कुछ आपके साथ हफ्ते के अंत में होगा। मंगल की दृष्टि है, क्योंकि चौथा स्थान मंगल का अपना है तो मंगल प्रोटेक्शन तो देंगे, आपके लिए योग कारक भी है, लेकिन अब मंगल की दृष्टि आ गई तो गुस्सा भी आ गया, तो जो आपको कोई समझ नहीं पाएगा, आप खुद को नहीं समझ पाएंगे, उसके साथ एग्रेशन भी आ गई, तो ये जो हफ्ते का अंतिम भाग है यहाँ पे बहुत मिला जुला सा प्रभाव आपको मिलने वाला है। हो सकता है भौतिक जीवन में कुछ प्राप्त कर लें, क्योंकि मंगल आपके लिए चौथे भाव के ही स्वामी है, भाग्य स्थान के स्वामी हैं, लेकिन इमोशनली बहुत खुश नहीं रहेंगे। बृहस्पति की दृष्टि भी रहेगी। बृहस्पति आठवें स्थान के स्वामी हैं और विपरीत राजयोग बना रहे हैं, यानी कि अचानक से धन आ सकता है। जैसा मैंने कहा, भौतिक जीवन में कुछ प्राप्त कर सकते हैं, इमोशनल लाइफ, पर्सनल लाइफ सफ़र करेगी। जहाँ तक नवामसा की बात है, ये जो समय है थोड़ा अपनी सेहत पर ध्यान दीजिएगा। अगर सेहत बिगड़ती ही जा रही है, आपने कुछ ध्यान ही नहीं दिया, तो इसके बाद चीज़ें हाथ से निकल सकती हैं। जहाँ तक दशांशा की बात है, कॉरपोरेट सेक्टर, एमएनसी में काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, लव लाइफ में एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा रिलैक्स एटमॉस्फेयर रखिएगा। वैवाहिक जीवन ठीक है, बस थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, बातों के पीछे जो भाव है उसको समझेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से इन्फेक्शन, गले के रोग। स्टूडेंट्स, ऐसा लग रहा है कि संगत थोड़ी सी बिगड़ गई है, उस पर थोड़ा कंट्रोल कीजिए। अच्छे लोगों के साथ रहेंगे, आगे बढ़ेंगे। सर्वाष्टक, आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है। इस पूरे हफ्ते ऐसा लग रहा है खर्चे थोड़े बढ़ेंगे और सेहत भी बिगड़ सकती है, कंट्रोल कीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। उस जल में थोड़े से काले तिल और सफ़ेद तिल दोनों मिलाने हैं। इस जल को अर्पण करने के बाद आपको ओम भास्कराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। हैं कन्या यानी कि वर्गों की तरफ। आपके लिए 26 सितंबर को चंद्रमा रहेंगे आपके प्रथम स्थान में ही, लग्न में ही, और 27 सितंबर शाम के 8 बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का लग्न में आना अच्छा ही होता है। अब आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी है, लग्न में आ रहे हैं तो लाभ देंगे। यहाँ पे बहुत सारे ग्रहों के साथ हैं, सूर्य के साथ हैं तो अमावस्या योग बन रहा है। अब ये लग्न में बनना बहुत अच्छा नहीं होता, मानसिक शारीरिक दोनों ही पीड़ा प्राप्त हो सकती है।
आपके लिए क्योंकि सूर्य बारहवें स्थान के भी स्वामी है तो ये खर्चे भी बढ़ाएंगे, सेहत को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। शुक्र यहाँ पे है, शुक्र क्योंकि धन स्थान के स्वामी है तो ये अच्छा है, भाग्य स्थान के स्वामी है ये अच्छा है, उनका चंद्रमा पे प्रभाव अच्छा रहेगा। और बुध के साथ होंगे, बुध तो लग्न के स्वामी है, भले ही वक्री हो, जैसा मैं कई बार बता चुका हूँ, लग्न के स्वामी सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, वो हमेशा प्रोटेक्शन देते हैं। तो मिला जुला सा प्रभाव रहेगा, बस अपनी सेहत का ध्यान दीजिएगा। भौतिक जीवन में कुछ ना कुछ तो प्राप्त कर ही लेंगे। बृहस्पति की भी सीधी दृष्टि है और जब लग्न से बृहस्पति यानी कि चंद्रमा और बृहस्पति दोनों ही परस्पर केंद्र में होते हैं तो गजकेसरी योग बनता है। तो ये योग भी आप पर कुछ अच्छा ही प्रभाव देकर जाएगा। यदि पब्लिक डीलिंग से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं तो हफ्ते का शुरुआती समय अच्छा है। नवामसा कुंडली ये बता रही है कि अपनी लाइफ को मैनेज नहीं कर पाएंगे ढंग से, उसके कारण कुछ विकार आ सकते हैं जीवन में। दशांशा कुंडली, समय तो अच्छा है लेकिन एग्रेशन रहेगा कार्यक्षेत्र में, उसको अवॉइड कीजिएगा। लव लाइफ, शब्दों का चयन बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, बहुत सोच समझ कर बोलिएगा। वैवाहिक जीवन, ऐसा लग रहा है थोड़ा स्टेगनेशन आ गया, चीज़ें बोरिंग हो गई हैं, तो उनको ठीक करने का प्रयास कीजिएगा, क्रिएटिविटी लाने का प्रयास कीजिएगा, कुछ ना कुछ नया निरंतर करते रहना चाहिए, वरना जीवन नीरस हो जाता है और नीरस जीवन जीने में किसी को भी आनंद की प्राप्ति नहीं होती। जहाँ तक सेहत की बात है, आँखों के रोग तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, समय तो आपके लिए अच्छा है, बस यहाँ पे भी एग्रेशन ज़्यादा दिख रहा है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका लाभ स्थान अत्यंत बली है, अचानक से लाभ प्राप्त हो सकता है। 27 सितंबर शाम के 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके धन स्थान में और 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। चंद्रमा का धन स्थान में आना अच्छा ही होता है। प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पे केतु के साथ है, राहु केतु एक्सिस में है, तो जो धन आ भी सकता था उसमें कमी आएगी, थोड़े खर्चे तो बढ़ेंगे और धन के संबंध में थोड़े परेशान रहेंगे। फाइनेंशियल मैटर्स में, सेविंग्स को लेकर, इन्वेस्टमेंट्स को लेकर थोड़े परेशान रहेंगे, क्योंकि चंद्रमा आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी हैं। जब वैसे धन स्थान में आते हैं तो लाभ देते हैं, लेकिन क्योंकि केतु हैं तो वो जो लाभ दे सकते थे उसमें कमी आएगी। शनि महाराज की भी दृष्टि है, विषयोग बनेगा, यानी कि घर में थोड़ा माहौल खराब रह सकता है क्योंकि कुटुंब स्थान है, और वाणी की अशुद्धता के कारण भी प्रॉब्लम हो सकती है। आप कुछ ऐसी चीज़ें बोलेंगे लोगों को चुभेंगी, और कभी भी ऐसे शब्द नहीं बोलने चाहिए जो लोगों को चुभें, क्योंकि कहीं ना कहीं वो घूम कर वापस आते ही हैं। जहाँ तक दशांशा नवामसा की बात है, वही चीज़ दिखा रही है दोबारा कि लाइफ मैनेज नहीं है, या तो आपका जीवन का टाइम टेबल अच्छा नहीं है, सोने का, उठने का, खाने का समय नहीं है, उसके कारण अपने पोटेंशियल पर नहीं पहुंच पा रहे। जहाँ तक दशांशा की बात है, मार्केटिंग संबंधित कार्य करते हैं, अच्छा समय है। लव लाइफ, ऐसा लग रहा है कि बहुत कुछ करना चाहते हैं, अपने रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन जल्दबाजी में है और इसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। वैवाहिक जीवन, फैमिली प्लानिंग के लिए अच्छा समय है। जहाँ तक सेहत की बात है, स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। स्टूडेंट्स, कोई गवर्नमेंट से संबंधित एग्जाम है, अच्छा करेंगे। सर्वाष्टक, फिर से लाभ स्थान अत्यंत बली है। इनकम के सोर्सेस बढ़ाने का प्रयास तो करेंगे लेकिन कंफ्यूज रहेंगे। 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा आ जाएंगे तीसरे स्थान में, नीच के हो जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का नीच का होना तीसरे स्थान में इतना बुरा नहीं होता। यहाँ पर मंगल की दृष्टि रहेगी जो तीसरे भाव के स्वामी ही हैं। एक अलग सा साहस, एक अजब सा साहस आपके अंदर आ जाएगा, ऐसा साहस जो यूजुअली आपके अंदर नहीं होता, और इस करेज से, इस साहस से आप अपने लिए कुछ अच्छा कर पाएंगे। बृहस्पति की दृष्टि भी है और वो ऑलरेडी पंच महापुरुष योग बनाकर बैठे हैं, तो ये भी अच्छा है क्योंकि मंगल आपके लिए आठवें भाव के स्वामी हैं, तो अचानक से भी कहीं से लाभ हो सकता है क्योंकि उनकी दृष्टि चंद्रमा पे है जो लाभ स्थान के स्वामी। तो हफ्ते का अंत कंपैरेटिवली आपके लिए बेटर रहेगा। जहाँ तक नवांशा की बात है, कहीं ना कहीं से बहुत अच्छा कोई समाचार आ सकता है। दशांशा, मीडिया, कंप्यूटर्स, फाइनेंस, इनसे जुड़ा कुछ भी काम करते हैं लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा इनडिसाइसिव रहेंगे, आपको करना क्या है, बोलना क्या है, इसको लेकर परेशान रहेंगे। वैवाहिक जीवन, एक ही चीज़ आपसे कहूँगा कि एक कनेक्शन बनाने की कोशिश कीजिएगा भावनात्मक तौर पर। जहाँ तक स्टूडेंट्स सेहत की बात है, आंखों के रोग, गले के रोग, थायराइड संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स, ध्यान केंद्रित करना बहुत मुश्किल रहेगा आपके लिए। सर्वाष्टक के हिसाब से फिर से लाभ स्थान अत्यंत बली है, पूरा हफ्ता लाभ स्थान बली है, यानी कि इस हफ्ते कुछ ना कुछ तो बहुत अच्छा प्राप्त होगा। उपाय यह है कि आपको दुर्गा माता का ध्यान करते हुए दुर्गा चालीसा का 3 बार पाठ करना है। चलते हैं तुला यानी कि लिब्रा की तरफ। आपके लिए 26 सितंबर को चंद्रमा रहेंगे 12वें स्थान में, ट्वेल्थ हाउस में, Kanya Rashi में, और 27 सितंबर शाम के करीबन 8 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। चंद्रमा का 12वें स्थान में आना बहुत अच्छा तो नहीं होता क्योंकि एक त्रिक स्थान है, थोड़े पीड़ित रहते हैं यहाँ पे चंद्रमा। मानसिक तौर पर थोड़े परेशान रहेंगे, थोड़े खर्चे भी बढ़ रहे होंगे, वो भी परेशान करेंगे। और इसके साथ ही ये अमावस्या योग भी है क्योंकि सूर्य यहाँ पे होंगे और बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव होगा चंद्रमा पर। सूर्य, जैसा मैंने बताया, बुध होंगे जो 12वें भाव के ही स्वामी हैं, विपरीत राजयोग तो बना रहे हैं लेकिन 12वें स्थान में होना चंद्रमा का परेशान आपको अवश्य करेगा। एक बहुत अच्छी चीज़ है कि बृहस्पति की दृष्टि है, वो विपरीत राजयोग बना रहे हैं छठे स्थान से और शुक्र के साथ हैं, और शुक्र का ये प्रिय स्थान है। मैं कई बार बता चुका हूँ अपनी वीडियोस में कि बारहवां स्थान शुक्र का प्रिय स्थान है। तो यहाँ पर थोड़ी पॉजिटिविटी आ रही है। भौतिक जीवन में अचानक से कुछ प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन चंद्रमा क्योंकि मन के कारक होते हैं, मानसिक तौर पर, भावनात्मक तौर पर थोड़े परेशान अवश्य रहेंगे। क्योंकि चंद्रमा आपके लिए दसवें भाव के स्वामी हैं, जो लोग एमएनसी में काम करते हैं कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है। नवामसा कुंडली, जो लोग देश से बाहर जाना चाहते थे चीज़ें सुलझ सकती हैं, जो प्रॉब्लम आ रही थी दूर हो सकती है। दशांशा, मार्केटिंग, रियल एस्टेट, इनसे जुड़ा कुछ काम करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, कहीं ना कहीं एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे, ये समय है जानने का, परखने का और आगे बढ़ाने का चीज़ों को। वैवाहिक जीवन, पैसों की बातें मत कीजिएगा, फाइनेंशियल डिस्कशंस अवॉइड कीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, यदि डायबिटीज़ है ध्यान दीजिएगा। स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा समय है। सर्वाष्टक, आपके लिए आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, कार्य क्षेत्र में काफ़ी बिजी रहेंगे। 27 सितंबर शाम के करीबन 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे लग्न में और 30 सितंबर सुबह के 1 बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का लग्न में आना ठीक ही होता है, आपके लिए लग्न में आते हैं तो राजयोग बनता है क्योंकि केंद्र के स्वामी हैं। लेकिन यहाँ पे राहु केतु में फंस गए, केतु के साथ आ गए। वो जो मानसिक पीड़ा हफ्ते की शुरुआत में थी वो कैरी फॉरवर्ड होगी। यहाँ पे एक और नकारात्मक चीज़ है कि शनि महाराज की भी दृष्टि है और वो विषयोग बना रहे हैं। बहुत अलग-अलग से थॉट्स आएंगे, बहुत अजीब अजीब से थॉट्स आएंगे, बहुत अलग-अलग से विचार आएंगे जो कहीं ना कहीं आपको नकारात्मकता की गहराइयों में लेके जा सकते हैं। प्रयास ये करिएगा कि कुछ भी नकारात्मक थॉट आता है तो उसको आगे मत बढ़ने दीजिएगा, वरना वो एक दलदल होगा जिसमें आप धंसते ही चले जाएंगे और ये जो ढाई दिन है हफ्ते के बीच के वो कहीं ना कहीं वेस्ट कर देंगे। नवामसा कुंडली ये भी बता रहा है कि थोड़ा भ्रमित रहेंगे और, अ, आपके माइंड में बहुत अनक्लैरिटी रहेगी, क्लैरिटी की कमी रहेगी। दशांशा कुंडली, बिजनेस करते हैं थोड़ा ध्यानपूर्वक कीजिएगा, कोई गलत निर्णय ले सकते हैं। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अच्छा समय है, चीज़ें ठीक हो सकती हैं यदि नकारात्मक चल रही थी तो। वैवाहिक जीवन, कहीं ना कहीं एक दूसरे की बातों को समझना होगा, सिर्फ हाय हेलो या फिर ऊपरी ऊपरी बातें हो रही हैं, बातों के पीछे जो भाव है कहीं ना कहीं उनको जब तक नहीं समझेंगे वैवाहिक जीवन आगे नहीं बढ़ेगा। सेहत, जिनको डायबिटीज़ है प्रॉब्लम बनी रहेगी, हार्मोनल डिसऑर्डर्स भी तंग करेंगे। स्टूडेंट्स, ठीक समय है, बहुत अच्छा समय है, कहीं ना कहीं एक विश्वास रहेगा, आत्मविश्वास रहेगा। सर्वाष्टक दसवां स्थान फिर से बनी है, कार्यक्षेत्र में कुछ उलझने आ सकती हैं कलीग्स के साथ। 30 सितंबर सुबह के 1 बजे के आसपास चंद्रमा आ जाएंगे धन स्थान में, सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे।
नीच के हो जाएंगे क्योंकि वृश्चिक में होंगे। अब नीच के चंद्रमा कोई बहुत बुरे भी नहीं होते धन के लिए। यहाँ पे मंगल की दृष्टि रहेगी आठवें स्थान से, तो अकस्मात धन लाभ हो सकता है। एक बात है जो हफ्ते के शुरुआती समय में प्रॉब्लम्स आई थी, क्योंकि पहले बारहवें स्थान का प्रभाव था, फिर राहु केतु शनि का, अब उनसे छुटकारा प्राप्त होगा। मंगल की दृष्टि, क्योंकि मंगल आपके लिए आठवें भाव के स्वामी हैं, सॉरी आठवें भाव में बैठे हैं, तो अचानक से धन लाभ आपको हो सकता है। बृहस्पति की दृष्टि भी रहेगी, बृहस्पति विपरीत राजयोग बना रहे हैं और बृहस्पति जब भी चंद्रमा पर दृष्टि डालते हैं कुछ ना कुछ सकारात्मक देते हैं। तो हफ्ते की शुरुआत की नकारात्मकता से निकलते हुए अपने लिए कुछ अच्छा कर पाएंगे। हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए अच्छा दिख रहा है। जहां तक नवामसा की बात है, अगर आप कुछ भी नया सीखना चाहते हैं तो उसके लिए हफ्ते का अंतिम भाग बहुत अच्छा है। विवाह, दशांशा, यदि आप एमएनसी में काम करते हैं समय बहुत अच्छा है, कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप आ सकता है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, छोटी छोटी चीज़ों को इग्नोर कर दीजिएगा वरना प्रॉब्लम होगी। वैवाहिक जीवन, अपने लाइफ पार्टनर में आ रहे बदलावों को समझिए, क्यों आ रहे हैं समझना पड़ेगा। सेहत, नसों के रोग, स्किन डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, अपनी चीज़ों को बहुत अच्छा मैनेज करेंगे, भाग्य का भी साथ मिलेगा। सर्वाष्टक में दसवां स्थान अत्यंत बली है। ये हफ्ता क्योंकि दसवां स्थान सर्वाष्टक बहुत बली है, आपके कार्य क्षेत्र में कुछ महत्वपूर्ण हो सकता है। उपाय, आपको काली चालीसा का चार बार पाठ करके एक बार काली माता की आरती करनी है। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। आपके लिए चंद्रमा 26 तारीख को रहेंगे आपके लाभ स्थान में यानी कि Kanya Rashi में, और 27 सितंबर शाम के 8 बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का लाभ स्थान में आना अच्छा होता है, यहाँ पे बहुत सारे ग्रहों से प्रभावित रहेंगे। सूर्य के साथ होंगे अमावस्या योग, इतना बुरा नहीं होता। ग्यारहवें स्थान में पैसा आएगा, कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त होगा। शुक्र भी है यहाँ पे, शुक्र बारहवें स्थान के स्वामी, सातवें स्थान के स्वामी, जो बाहर से संबंधित कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा, स्पेशली बिजनेस। और बुध भी है यहाँ पे जो ग्यारहवें भाव के ही स्वामी हैं, ये भी अच्छा है। बृहस्पति की दृष्टि है पंचम भाव से, ये भी अच्छा है, यानी कि सकारात्मकता दिख रही है, लेकिन इसके साथ लालच भी आ सकता है। जब चंद्रमा पर लाभ स्थान का प्रभाव है और इतने सारे ग्रहों का प्रभाव है तो लालच, वासना, ये सब चीज़ें थोड़ा तंग कर सकती हैं, थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक नवामसा की बात है, कहीं ना कहीं अपने आप से दूर होते देखेंगे आप अपने आप को, मतलब कि आपको खुद ही समझ नहीं आएगा आपको चाहिए क्या, और अपनों से भी दूर हो जाएंगे, यानी कि कहीं ना कहीं आपके जो अपने हैं आपसे वार्तालाप नहीं कर पा रहे। इसके पीछे क्या कारण है जानने की कोशिश कीजिएगा।
दशांशा, मीडिया से जुड़ा काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, जो दूरियां आ रही थी वो दूर हो सकती हैं, यानी कि जो भी विघ्न आ रहे थे वो ठीक हो सकते हैं। वैवाहिक जीवन अच्छा समय है, ऊर्जा रहेगी सकारात्मक। जहाँ तक सेहत की बात है, लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स, समय अच्छा है लेकिन मेहनत से मत हटिएगा। सर्वाष्टक, भाग्य स्थान अत्यंत बली है, भाग्य का साथ अवश्य प्राप्त होगा। 27 सितंबर शाम के करीबन 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके 12वें स्थान में, यानी कि तुला में, और सप्ताह के 30 तारीख तक यहीं पे रहेंगे सुबह के 1 बजे तक। चंद्रमा का 12वें स्थान में आना बहुत अच्छा तो नहीं होता। अब आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी है, जो लोग देश से बाहर काम करते हैं उनके लिए अच्छा है, लेकिन यहाँ पर विषयोग बन रहा है, राहु केतु के बीच में फंसे हुए हैं चंद्रमा, मानसिक तौर पर पीड़ा होगी, जल्दबाजी आपके लिए नुकसानदायक हो सकती है। अपने कम्युनिकेशन पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि शनिदेव जो विषयोग बना रहे हैं वो तीसरे भाव में बैठे हैं। आप क्या बोलेंगे, लोग क्या समझेंगे, दोनों में समन्वय नहीं होगा, उसके कारण कम्युनिकेशन गैप आ सकते हैं। जहाँ तक नवामसा की बात है, देश से बाहर जाने का प्रयत्न कर रहे थे, कुछ ना कुछ सकारात्मक हो सकता है। दशांशा, यदि आप फाइनेंस से जुड़ा या फिर किसी एमएनसी में काम करते हैं, समय सकारात्मक है। लव लाइफ, बहुत एक्स्ट्रा बैगेज लेके चल रहे हैं अपने पार्टनर की उम्मीदों का, समाज की उम्मीदों का, और ये कहीं ना कहीं आपको तंग कर रहा है। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा समय है। स्टूडेंट्स और सेहत, दांतों के रोग, आंखों के रोग, एसिडिटी। स्टूडेंट्स बहुत अच्छा समय है, कोई गवर्नमेंट एग्जाम आपका है, बहुत अच्छा करेंगे। सर्वाष्टक में नवम भाव फिर से बहुत स्ट्रांग है, भाग्य का साथ अवश्य प्राप्त होगा। अगर आपका कोई कार्य अटक रहा था, इस समय प्रयास कीजिएगा, कार्य बन सकता है। 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके लग्न में, नीच के हो जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का लग्न में आना तो अच्छा होता है, आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी है, लेकिन जब आपके लग्न में आते हैं, प्रथम में, प्रथम स्थान में आते हैं तो नीच के हो जाते हैं। अब इसका मानसिक सेहत और शारीरिक सेहत पर प्रभाव पड़ सकता है, लेकिन अच्छी चीज़ है कि मंगल की दृष्टि बनी रहेगी। मंगल लग्न के स्वामी है तो प्रोटेक्शन देंगे। बृहस्पति की दृष्टि बनी रहेगी, बृहस्पति आपके लग्न के लिए अच्छे ग्रह हैं, पंचम भाव के स्वामी हैं, तो जितना नकारात्मक हो सकता था उतना नहीं होगा। चंद्रमा क्योंकि भाग्य स्थान के खुद स्वामी है, जैसा मैंने बताया, तो विपरीत ही परिस्थिति आपके लिए बन जाएगी। जो दिख रहा है कि प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, वहाँ से कुछ अच्छा प्राप्त होगा, बस सेहत का ध्यान दें। नवांशा कुंडली भाग्य बहुत साथ देगा, साफ बता रहा है। दशांशा कुंडली, यदि आप मैनेजमेंट संबंधित कुछ काम करते हैं लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, बहुत अच्छा समय है, एक सकारात्मकता से भर जाएगा आपका रिलेशनशिप। वैवाहिक जीवन कहीं ना कहीं कुछ नयापन लाना पड़ेगा। सेहत, आपको पेट से संबंधित रोग बहुत तंग करेंगे। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत अच्छा समय है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम है आपका कोई, बहुत अच्छा करेंगे। सर्वाष्टक फिर से भाग्य स्थान बहुत बली है, पूरा हफ्ता भाग्य का बहुत साथ मिलने वाला है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको बजरंग बाण और हनुमान चालीसा दो दो बार पाठ करना है। चलते हैं धनु यानी कि सेजिटेरियस की तरफ। आपके लिए चंद्रमा 26 तारीख को रहेंगे आपके 10वें स्थान में यानी कि Kanya Rashi में, और 27 सितंबर शाम के करीबन 8 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। चंद्रमा का 10वें में आना अच्छा ही होता है। थोड़ी अनिश्चितता कार्य क्षेत्र में आ सकती है क्योंकि एक तो बहुत सारे ग्रहों के साथ हैं, अष्टम के भी स्वामी हैं, तो थोड़ा अनिश्चितता का भाव रहेगा क्योंकि आठवें का स्वामित्व आ गया। लेकिन यहाँ पे बुध भी हैं जो अपनी ही राशि में हैं और वक्री हैं, तो स्ट्रांग तो बनते ही हैं। ऊपर से गजकेसरी योग है, शुक्र भी है यहाँ पर, शुक्र आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी है। लेकिन एक नेगेटिव चीज़ और हो गई कि ये अमावस्या योग बन गया। अमावस्या योग कोई करियर के लिए बुरा नहीं होता, लेकिन जब इतने सारे ग्रहों के प्रभाव के साथ अमावस्या योग बन जाता है तो चीज़ें हो क्या रही हैं कार्य क्षेत्र में वो समझ नहीं आएगा। यानी कि अनिश्चितता का भाव तो रहेगा कार्य क्षेत्र में, लेकिन उससे भी कुछ ना कुछ अच्छा आप हासिल कर पाएंगे। जैसा मैंने कहा गजकेसरी योग बन रहा है, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। प्रॉपर्टी संबंधित कुछ कार्य अटक रहे थे तो वो पूरे हो सकते हैं क्योंकि बृहस्पति चौथे स्थान में बैठकर चंद्रमा को देख रहे हैं। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि पैसों को लेकर किसी से थोड़ी बहस हो सकती है। दशांशा कुंडली, यदि एमएनसी में काम करते हैं, यदि आप फाइनेंस से संबंधित काम करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ये समय बहुत अच्छा तो नहीं दिख रहा। ऐसा लग रहा है कि मन में बहुत सारी चीज़ें थी और वो एकदम निकल आएंगी और झगड़ा हो सकता है। वैवाहिक जीवन, जजमेंटल मत होइएगा। सेहत, स्लीप डिसऑर्डर्स, एंजाइटी, रक्त विकार, ब्लड डिसऑर्डर्स। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, समय अच्छा है, थोड़ा साहस दिखाना पड़ेगा। सर्वाष्टक आठवां स्थान बहुत बली है। अमावस्या के चंद्रमा आठवां स्थान बली, यानी कि हफ्ते की शुरुआत बहुत नॉर्मल तो नहीं रहने वाली। 27 सितंबर चंद्रमा आ जाएंगे आपके 11वें स्थान में, यानी कि लाभ स्थान में, tula rashi में, और 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। लाभ स्थान में आना अच्छा होता है चंद्रमा का। आठवें भाव के स्वामी अचानक से लाभ प्राप्त हो सकता है। लेकिन शनि महाराज की दृष्टि है विषयोग, राहु केतु के बीच में फंस गए, केतु के साथ बैठ गए, तो जो इच्छाएं थी वो कहीं ना कहीं अपूर्ण रह सकती हैं। आपको लग रहा था कि इस समय आपका कोई काम बन जाएगा, लेकिन ये जो थोड़ा सा नेगेटिव प्रभाव हो गया तो काम बनता बनता बिगड़ जाएगा और वो आपको बहुत डिसअपॉइंट करेगा, इतना कि कहीं ना कहीं आप मेंटली इमोशनली टूट से जाएंगे। तो ये थोड़ा सेंसिटिव समय है, इस समय थोड़ा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि शनि देव की दृष्टि है तो ये थोड़ी चीज़ें और ज़्यादा स्ट्रांग हो रही हैं। जहाँ तक नवामसा की बात है, ओवर थिंकिंग, ओवर एनालाइजिंग, ये चीज़ें तंग करेंगी। दशांशा, यदि आप टेक्नोलॉजी से संबंधित कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ, एग्रेशन दिख रहा है अभी भी। वैवाहिक जीवन, कहीं ना कहीं भावनात्मक तौर पर जुड़ना पड़ेगा अपने पति या पत्नी से। सेहत, एसिडिटी, हड्डियों की प्रॉब्लम। स्टूडेंट्स, ओवर कॉन्फिडेंस हो जाएगा, तंग करेगा ये। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका आठवां स्थान फिर से अत्यंत बली है। कहीं ना कहीं आपको समझ नहीं आएगा जीवन किस डायरेक्शन में जा रहा है। 30 सितंबर सुबह के करीबन एक बजे चंद्रमा आ जाएंगे बारहवें स्थान में, नीच के हो जाएंगे। अब नीच के चंद्रमा जब हो जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे तो कहीं ना कहीं जो हफ्ते के शुरुआती भाग में नकारात्मकता जीवन में आई थी उससे आप निकल पाएंगे। क्यों? क्योंकि नीच के तो हो ही रहे हैं, इसके साथ विपरीत राजयोग भी बना रहे हैं। अब कोई क्रूर ग्रह होता तो और अच्छा होता, लेकिन चंद्रमा भी है, नीच के हैं, तो एक स्ट्रेंथ आ जाएगी आपके अंदर। जो चीज़ों से भाग रहे थे, जिन चीज़ों से भाग रहे थे, उनको सामना कर पाएंगे। मंगल की दृष्टि जो खुद विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो ये भी अच्छा है, यानी कि एक क्रूर ग्रह का साथ मिल गया जो विपरीत राजयोग बना रहा है। साहस आ जाएगा, कठिनाओं, कठिनाइयों को बहुत अच्छी तरह से आप झेल पाएंगे, झेल ही नहीं पाएंगे, उनसे कुछ ना कुछ अच्छा हासिल कर पाएंगे। बृहस्पति की भी दृष्टि है और बृहस्पति लग्न के स्वामी है, उनकी दृष्टि बता रही है कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो कहीं ना कहीं आपको आंतरिक रूप से प्रसन्न कर जाएगा। नवामसा, भरोसा किसी पे मत कीजिएगा और कहीं ना कहीं किसी के लिए कॉम्प्रोमाइज़ भी आपको नहीं करना। जो आपको चाहिए वो आपको चाहिए। दशांशा कुंडली, गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, ओवर थिंकिंग यहाँ पे बहुत तंग करेगी। वैवाहिक जीवन, थोड़ा चुप रहिएगा, अच्छा समय बीतेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, डायबिटीज़ यदि है बहुत ध्यान देना पड़ेगा। स्टूडेंट्स, यदि आपका कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है अच्छा करेंगे, लेकिन एग्रेशन रहेगा, वो बिगाड़ सकता है चीज़ों को। सर्वाष्टक में आपका आठवां स्थान फिर से अत्यंत बली है, पूरे हफ्ते आठवां स्थान बली है, यानी कि ये जो हफ्ता है पूरा जीवन आपका अनिश्चित रहेगा। उपाय, आपको गणेश जी का ध्यान करना है और गणेश चालीसा का पाठ करना है, क्योंकि हफ्ता थोड़ा अनिश्चितता भरा है तो विघ्न हरता ही आपको बचा पाएंगे। और इसके साथ ही आपको महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करना है। गणेश चालीसा का आप 2 बार या 3 बार पाठ कर सकते हैं और महामृत्युंजय का 108 बार, ये सोमवार को कर लीजिएगा। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर की तरफ। आपके लिए चंद्रमा 26 सितंबर को रहेंगे नवम स्थान में यानी कि भाग्य स्थान में, और 27 सितंबर शाम के करीबन 8 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। चंद्रमा का नवम में आना अच्छा होता है, आपके लिए केंद्र के स्वामी है तो राजयोग भी बनता है, भाग्य का साथ अवश्य प्राप्त होता है। अब यहाँ पे बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव है, अमावस्या योग है क्योंकि सूर्य के साथ है। ये थोड़ा नेगेटिव है क्योंकि सूर्य आठवें भाव के भी स्वामी हैं। बड़ों के साथ, घर के बड़ों के साथ, बॉसेस के साथ थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पर शुक्र का प्रभाव भी रहेगा। शुक्र क्योंकि योग कारक है तो ये अच्छा है। बुध का प्रभाव रहेगा, बुध के साथ बैठे हैं, बुध क्योंकि नवम भाव के स्वामी है तो ये अच्छा है। तो मिला जुला सा रहेगा आपका हफ्ते का शुरुआती भाग। बृहस्पति की दृष्टि भी रहेगी, जो बृहस्पति आपके लिए तीसरे भाव और बारहवें भाव के स्वामी है, थोड़े खर्चे बढ़ सकते हैं। नवांशा कुंडली, ऐसा लग रहा है कि कुछ इच्छाएं पूरी नहीं हो रही लंबे समय से और वो परेशान करेंगी। दशांशा कुंडली, फाइनेंस बैंक से संबंधित कुछ काम करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाए जाएंगे और शायद पिछले कुछ समय से भी ऐसा हो रहा होगा जो कहीं ना कहीं एक डिससेटिस्फैक्शन की भावना दे जाएगा। वैवाहिक जीवन, कुछ ऐसी चीज़ें सामने आ सकती हैं जो एक्सपेक्टेड नहीं थी। जहाँ तक सेहत की बात है, हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि कहीं ना कहीं आपको एक स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी अगर आगे बढ़ना है तो। सर्वाष्टक सातवां स्थान अत्यंत बली है, यात्रा अचानक से करनी पड़ सकती है। 27 सितंबर शाम के करीबन 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके स-, दसवें स्थान में, यानी कि तुला में, और 30 सितंबर सुबह के 1 बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का दसवें भाव में आना अच्छा ही होता है आपके लिए, क्योंकि केंद्र के स्वामी हैं तो राजयोग बनेगा। अब यहाँ पे राहु केतु एक्सेस में आ गए और शनि द्वारा दृष्ट हो गए तो विषयोग बन गया, यानी कि सब कुछ अच्छा होते होते अचानक से आप ही कुछ गलती कर बैठेंगे अपने करियर में, कार्य क्षेत्र में स्पेशली, और उसके कारण थोड़ी दुविधा बढ़ सकती है। कुछ भी इम्पल्सिव मत कीजिएगा, किसी की सुनी, अ, कही बात को जब तक आपको उस पर भरोसा ना हो, आपने चेक नहीं किया, उस पर भरोसा नहीं करना। नवामसा कुंडली, <clears throat> कम्युनिकेशन गैप आते हुए दिख रहे हैं। दशांशा, यदि आप मीडिया से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ, एक दूसरे को समय देना पड़ेगा। ये वो समय है, ये वो टाइम है जहाँ पे एक दूसरे को यदि समय नहीं दिया तो आने वाले कुछ दिनों में प्रॉब्लम होगी। वैवाहिक जीवन अच्छा समय नहीं है क्योंकि कन्फ्यूजन बहुत रहेगी और दोनों साइड से। जहाँ तक सेहत की बात है, एसिडिटी, हड्डियों के रोग। स्टूडेंट्स, जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाने का प्रयत्न कर रहे थे, इस समय में कुछ अच्छा हो सकता है। सर्वाष्टक आपके लिए सातवां स्थान फिर से अत्यंत बली है। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए अचानक से कुछ अच्छा हो सकता है। 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके 11वें स्थान में, लाभ स्थान में, नीच के हो जाएंगे। मैं बता चुका हूँ, नीच के ग्रह भी 11वें भाव में भौतिक जीवन में अच्छा फल देते हैं। मंगल की दृष्टि रहेगी जो खुद लाभ स्थान के स्वामी हैं, 11वें के स्वामी हैं। बृहस्पति की दृष्टि रहेगी जो कि आपके लिए तीसरे भाव और बारहवें भाव के स्वामी है। बृहस्पति अपने आप में एक शुभ ग्रह है, तो ये जो हफ्ते का अंतिम भाग है ये आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। कुछ ना कुछ प्राप्त करेंगे, लेकिन लालच थोड़ा बढ़ सकता है। क्रिएटिव बहुत रहेंगे। जहाँ तक नवामसा की बात है, अपनी पब्लिक इमेज को लेकर थोड़े सक्रिय रहेगा। कोई ना कोई आपके पीछे, आपके पीठ पीछे आपकी बुराइयां करता है, आपको बदनाम करता है। जानने की कोशिश कीजिएगा कौन है। जहाँ तक दशांशा की बात है, कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ कहीं ना कहीं बहुत डिससेटिस्फैक्शन दिख रही है। आपको लगेगा कि इतना समय मैंने इस व्यक्ति को क्यों दिया, जब एक सद्भावना ही नहीं है दोनों के बीच में, एक अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है दोनों के बीच में। वैवाहिक जीवन अगर प्रॉब्लम्स आ रही थी तो ये समय है चीज़ों को ठीक करने का। स्टूडेंट, सेहत, आँखों के रोग, दांतों के रोग तंग करेंगे। सर, जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अगर कोई गवर्नमेंट का आपका एग्जाम है बहुत अच्छा रहेगा। सर्वाष्टक, सातवां स्थान फिर से अत्यंत बली है। जीवन में एक बैलेंस लाने का प्रयास करना होगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको बजरंग बाण और हनुमान बाहुक दोनों का दो दो बार पाठ करना है। कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ। आपके लिए चंद्रमा 26 तारीख को रहेंगे आपके आठवें स्थान में Kanya Rashi में, और 27 सितंबर शाम के 8 बजे तक यहीं पे गोचर करेंगे। चंद्रमा क्योंकि आपके लिए छठे भाव के स्वामी हैं, आठवें में है तो विपरीत राजयोग बनेगा। अब यहाँ पे अमावस्या योग भी है क्योंकि सूर्य के साथ है। बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव है हफ्ते की शुरुआत में चंद्रमा पर, इसलिए मानसिक तौर पर थोड़े परेशान रहेंगे क्योंकि चंद्रमा और सूर्य दोनों ही आठवें में परेशान रहते हैं। जो प्रकाशित ग्रह हैं दो स्वप्रकाशित ग्रह सूर्य और चंद्रमा आठवें में बहुत परेशान रहते हैं। हाँ, क्योंकि विपरीत राजयोग बना रहे हैं चंद्रमा तो थोड़ा सा बल तो प्राप्त होगा। इसके साथ ही शुक्र भी यहाँ पे होंगे जो भाग्य स्थान के स्वामी है, ये थोड़ा बेटर है। बुध भी यहाँ पे होंगे और वो भी विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो जो नकारात्मकता दिख रही है उसमें बहुत हद तक कमी तो अवश्य आएगी, फिर भी एक सेंसिटिव समय रहेगा। बृहस्पति की दृष्टि धन स्थान से अकस्मात धन लाभ के योग तो बना सकती है। जहाँ तक नवामसा की बात है, एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने कम्युनिकेशन पे ध्यान दीजिएगा। क्या बोलना है, क्या कब बोलना है और कितना बोलना है, तीनों चीज़ें महत्वपूर्ण होंगी। दशांशा, अपने जीवन को अपने कार्य के हिसाब से मैनेज करिए, यानी कि पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा है वो अब कार्य पे इफेक्ट कर रहा है, और ये होता है तो बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा टॉलरेंट रहना पड़ेगा, टॉलरेट करना पड़ेगा। कहीं ना कहीं कुछ ऐसा हो सकता है जो आपको बहुत प्रवोक कर देगा, गुस्सा दिलाएगा, आपको गुस्सा नहीं होना अपने पार्टनर से। वैवाहिक जीवन, शब्दों का चयन बहुत ध्यानपूर्वक करना पड़ेगा, थोड़े ब्लंट से, थोड़े रूड से हो जाएंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, आंखों के रोग, दांतों के रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स भावनात्मक बहुत रहेंगे। सर्वाष्टक आपका छठा स्थान अत्यंत बली है। व्यर्थ की चिंताएं घेर के रखेंगी। 27 सितंबर रात के 8 बजे के आसपास चंद्रमा आ जाएंगे नवम भाव में, भाग्य स्थान में, और 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का भाग्य स्थान में आना अच्छा ही होता है आपके लिए, क्योंकि छठे भाव के स्वामी हैं और नवम में आ रहे हैं, यानी कि काफ़ी एक्टिव रहेंगे आप। यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये है कि राहु केतु के बीच में फंस गए, केतु के साथ बैठ गए और शनि महाराज द्वारा दृष्टि हो गई तो विषयोग बन गया। अब शनि महाराज क्योंकि लग्न के स्वामी हैं, विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो उतना बुरा प्रभाव तो नहीं रहेगा, लेकिन फिर भी हाँ, अपने से बड़ों से कुछ भेदभाव, कुछ मतभेद हो सकते हैं, भेदभाव नहीं, मतभेद हो सकते हैं, और आपके शब्द लोगों को समझ नहीं आएंगे, आप क्या बोलेंगे वो एग्जैक्टली लोग समझ नहीं पाएंगे, इसके कारण प्रॉब्लम्स थोड़ी बढ़ सकती हैं। जहाँ तक शनि की बात है, वो 12वें स्थान के भी क्योंकि स्वामी हैं लग्न के साथ साथ, तो थोड़े खर्चे भी आपके बढ़ सकते हैं। जहाँ तक नवामसा की बात है, कहीं ना कहीं अपने पैसों की स्थिति को लेकर इस समय थोड़े से परेशान रहेंगे। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि फाइनेंस या मैनेजमेंट संबंधित कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, पुरानी चीज़ों को बीच में लाएंगे और परेशानी में जाएंगे, पुरानी चीज़ों को डिस्कस मत कीजिएगा। वैवाहिक जीवन, मेंटली फिजिकली एग्जॉस्टेड रहेंगे, कहीं ना कहीं आपको थोड़ा अलग टाइम स्पेंड करना होगा। जहाँ तक स्टू-, अ, सेहत की बात है, नसों के रोग, एग्रेशन और हाई बीपी, और एग्रेशन के कारण ही हाई बीपी आता हुआ दिख रहा है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, देखिए समय तो बहुत अच्छा है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस भी झलक रहा है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान फिर से अत्यंत बली है। किसी को पैसा उधार मत दीजिएगा, इस समय वापस नहीं आएगा। 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा नीच के होकर 10वें स्थान में आ जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का 10वें में आना वैसे तो ठीक है, क्योंकि अर्थ त्रिकोण के स्वामी है, कार्यक्षेत्र से पैसा आ सकता है। नीच के हैं तो भी इतने बुरे नहीं है, बस संबंधों पर और वाणी पर और अपने बॉडी लैंग्वेज पर ध्यान दीजिएगा कार्यक्षेत्र में। बृहस्पति की दृष्टि, मंगल की दृष्टि दोनों की है। अब मंगल आपके लिए खुद 10वें स्थान के स्वामी है तो यहाँ से प्रोटेक्शन मिल गई, और बृहस्पति धन स्थान के स्वामी है तो ये भी कंफर्म कर रहा है। पैसा रुका हुआ था, इंसेंटिव्स रुके हुए थे, वो पैसा मिल सकता है, एरियर्स रुके हुए थे, या एक्स्ट्रा इनकम की अपॉर्चुनिटी भी बन सकती है। जहाँ तक नवामसा कुंडली है, कहीं ना कहीं आप किसी पे भरोसा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि शायद कुछ ऐसा हुआ होगा रिसेंटली जो भरोसा उठ गया। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि यदि आप एडमिनिस्ट्रेटिव कोई जॉब करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ बहुत कर रहे हैं, जिससे थोड़ा सा अब आपको बचना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन ऐसा लग रहा है कि पूरा हफ्ता ही थोड़ा लेज़ी, थोड़ा एग्जॉस्टेड फील करेंगे। अपने लाइफ पार्टनर को उतना समय नहीं दे पाएंगे जितना देना चाहिए। सेहत, हाई बीपी फिर से तंग करेगी, हाई बीपी की प्रॉब्लम, और कुछ उल्टा सीधा बाहर का खाना खाने के कारण प्रॉब्लम होगी। जहाँ तक सेहत की बात है और स्टूडेंट्स की बात है, एक ही चीज़ कहूँगा आपसे कि पहले अपना सिलेबस पूरा कीजिएगा। किसी की हेल्प करना या ग्रुप स्टडीज़ वगैरह ठीक है, लेकिन पहले अपना पूरा सिलेबस कर लीजिएगा। यदि कोई एग्ज़ाम है स्पेशली तो अपनी प्रिपरेशन पहले तैयार तैयार कीजिएगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान फिर से अत्यंत बली है पूरे हफ्ते में। कहीं ना कहीं ये इस हफ्ते में व्यर्थ की चिंताएं बहुत तंग करेंगी। उपाय क्या है? महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप कर लीजिएगा, बहुत अच्छा रहेगा। चलते हैं पाइसेस यानी कि MEEN की तरफ। अब आपके लिए चंद्रमा 26 तारीख को रहेंगे सप्तम भाव में यानी कि Kanya Rashi में, और 27 तारीख शाम के करीबन 8 बजे तक यहीं पर रहेंगे। सप्तम भाव में रहेंगे चंद्रमा। वैसे तो राजयोग बनता है, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव रहेगा। अब सबसे अच्छी चीज़ है कि बृहस्पति की दृष्टि है जो लग्न के स्वामी है, राशि के स्वामी है, गजकेसरी योग तो बनेगा। यहाँ पे चंद्रमा शुक्र के साथ है जो अष्टम के स्वामी है, यानी कि थोड़ा सा अनिश्चितता रहेगी, अचानक से कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। यहाँ पे बुध के भी साथ हैं जो बुध सप्तम भाव के स्वामी हैं। बिजनेस के लिए अच्छा हो सकता है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम चलेंगी। इसके साथ ही अमावस्या योग भी बन रहा है सप्तम भाव में, तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसे लोग आपको मिल सकते हैं जो थोड़ा सा आपसे कुछ अपशब्द कहें, कुछ बुरा कहें, आपकी गुडविल को ख़राब करने का प्रयास करें, आपकी इमेज को ख़राब करने का प्रयास करें। आपको यही कोशिश करनी है कि इन लोगों से ज़्यादा कुछ बातचीत ना करें, इनको अवॉइड करें। इंग्लिश में कहते हैं इग्नोरेंस is bliss, मतलब कि अगर आप इग्नोर कर पाएँ तो वो भी अपने आप में एक बहुत अच्छी चीज़ होती है। तो हफ्ते की शुरुआत में इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। क्योंकि बृहस्पति दसवें भाव के भी स्वामी हैं तो कार्यक्षेत्र में अच्छा हो सकता है क्योंकि उनकी सीधी दृष्टि बढ़ रही है। अमावस्या योग है ये जो थोड़ा सा आपको परेशान कर सकता है। जहाँ तक नवामसा की बात है, ये भी थोड़ा कंफर्म कर रहा है कि कहीं ना कहीं आपके नाम को कोई ख़राब करने का प्रयास कर सकता है, आपकी इमेज से कोई जल सकता है। अगर आप कुछ थोड़े पॉपुलर हैं, आप लोकप्रिय हैं, आपकी एक पब्लिक पर्सनैलिटी है, तो कुछ लोग आपसे थोड़ा इस समय जल सकते हैं। जहाँ तक दशांशा की बात है, यदि आप मार्केटिंग संबंधित कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ, ऐसा लग रहा है कि चीज़ें डिले हो रही हैं दोनों के बीच में और ये परेशान करेगा। वैवाहिक जीवन थोड़ा रिलैक्स एटमॉस्फेयर रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, नसों के रोग तंग करेंगे।
स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि भावनात्मक रहिए, मत मत रहिएगा, क्योंकि इस समय भावनाएं बहुत आपको कंट्रोल करेंगी। समय अच्छा है, इमोशंस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना। सर्वाष्टक आपका पंचम स्थान अत्यंत बली है, ये अच्छा है, कहीं ना कहीं भाग्य का साथ मिलेगा क्योंकि नवम से नवम स्थान है। 27 सितंबर शाम के करीबन 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके आठवें घर में। आठवें घर में चंद्रमा थोड़े पीड़ित रहते हैं, यहाँ पे 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे तक रहेंगे। अब ना केवल आठवें में है, राहु केतु के बीच में फंस गए हैं क्योंकि केतु के साथ बैठे हैं और शनि महाराज की दृष्टि है लाभ स्थान से। अब लाभ स्थान के शनि महाराज है तो लाभ तो हो सकता है, लेकिन ये जो विष योग बन रहा है, आठवें का लेना देना आ गया तो मानसिक तौर पर परेशान रहेंगे। ऐसा लग रहा है कि सब कुछ ठीक होते हुए भी आपको समझ नहीं आएगा कि प्रॉब्लम क्या है, और ये सबसे प्रॉब्लमेटिक समय होता है, ये सबसे चिंतादायक समय होता है क्योंकि हमें पता ही नहीं होता कि हम परेशान क्यों हैं, और ऐसा ही कुछ आपके साथ होने वाला है। ज़्यादा सीरियसली मत लीजिएगा इस समय को, एक पासिंग फेस होगा, आगे चलकर ठीक हो जाएगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि किसी पे पैसों के मामले में भरोसा नहीं करना। दशांशा कुंडली बता रही है कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अगर प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उनके सॉल्यूशन निकालने का प्रयास कर सकते हैं। इमेजिनेटिव होना पड़ेगा, क्रिएटिव होना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन कहीं ना कहीं एक नई डायरेक्शन देनी पड़ेगी आपको। जहाँ तक सेहत की बात है, ब्लड डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, समय तो अच्छा है लेकिन उलझनों में खुद ही उलझ जाएंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पंचम भाव फिर से अत्यंत बली है। शेयर मार्केट आदि से लाभ कमा सकते हैं। 30 सितंबर सुबह के करीबन 1 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके नवम स्थान में। अब आपके लिए मैं पहले भी बता चुका हूँ, एक अजीब सा चीज़ हो जाती है कि जब चंद्रमा नवम में आते हैं राजयोग तो बनता है, लेकिन नीच के भी हो जाते हैं, तो इसलिए कोई बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव नहीं पड़ता क्योंकि चंद्रमा आपके लग्न के स्वामी के अच्छे के लिए अच्छे ग्रह हैं और पंचम के भी स्वामी हैं, तो भाग्य अचानक से साथ देगा। जो कुछ कन्फ्यूजन चल रही थी वो दूर हो सकती है। यहाँ पर मंगल की दृष्टि रहेगी जो योग कारक हैं और अपनी ही राशि को देखेंगे जहाँ चंद्रमा बैठे हुए हैं, ये भी अच्छा है। और खुद लग्न के स्वामी की दृष्टि यानी कि बृहस्पति, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। जो भी नकारात्मकता आपको घेरेगी हफ्ते की शुरुआत में, उसमें से निकल जाएंगे और हफ्ते का अंत आपको कुछ बहुत अच्छा दे जाएगा। जहाँ तक नवामसा की बात है, खर्चों पर कंट्रोल करना है। दशांशा कुंडली बिजनेस करते हैं, बहुत अच्छा समय है। आपके बिजनेस को आ, उसकी जो नाम है, शोहरत है, वो बढ़ सकती है। लव लाइफ बहुत अच्छा समय है, जो प्रॉब्लम्स आ रही थी दूर हो जाएंगी। नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट हो सकता है। वैवाहिक जीवन कहीं ना कहीं धैर्य दिखाना पड़ेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, हाई बीपी की प्रॉब्लम, हृदय संबंधित कोई प्रॉब्लम, हार्ट रिलेटेड इश्यूज तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि समय बहुत अच्छा है लेकिन फोकस नहीं रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पांचवा स्थान फिर से अत्यंत बली है। पूरा हफ्ता पांचवा स्थान अत्यंत बली है। ये हफ्ता सोच विचार का है, ये हफ्ता मंत्र साधना का है, क्योंकि पूरा हफ्ता पंचम भाव अच्छा है।
नवरात्रि भी आ रही है तो कोई मंत्र साधना करना चाहते हैं तो इससे अच्छा समय आपको नहीं मिल सकता। जहाँ तक उपाय की बात है, आपसे यही कहूँगा कि आपको शिव चालीसा और गौरी चालीसा दोनों का दो दो बार पाठ करना है। तो ये था saptahik rashifal. चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमस्कार।